जानिए भारत के प्रसिद्य बारा जोदिरलिंगों के बारे में महादेव दीवों के देव कहे जाते हैं महादेव हिंदु धर्म के प्रमुक देवता माने जाते हैं और हिंदु अद्वारा पूजे जाते हैं महादेव दीवों के देव कहे जाते हैं आसे तो महादेव बहुत ही सरल सोभाव के हैं और शियो की पूजा करना बहुत ही सरल होता है। ऐसा कहा जाता है कि शियो का दूसरा रूप शक्ती है। शियो कंड-कंड में बसे हैं और शियो की पूजा से जग जीता जा सकता है। प्राचीन काल से ही भगवान शियों के चमतकारों की कहानी प्रचली थे कहते हैं भगवान अलग-अलग रूप में आकर दुख्यों की मदद करते हैं ऐसे ही कुछ चमतकारों और रहस्य महें मंदीरों के बारे में आपको बताते हैं सोमनाथ मंदीर सोमनात मंदिर भारत में 12 जोतिरलिंगों में से पहला जोतिरलिंग मंदिर है यह भारत की पशिमी टट गुजरात के वेरावल में इस्थी थे यह एक धार्मिक स्थान है जहां लोग जोतिरलिंग का दर्शन करने आते हैं सोमनात का मतलब है सोम की भगवान से जो शिव कहलाते यह एक महत्वपूर्ण तेथी स्थान है जहां सेकड़ों की संख्या में लोग दर्शन करने आते हैं यह श्यूजी का प्रमुक स्थान भी है इस श्यूलिंग के यहां स्थापित होने की बहुत सारी पौरानिक कथाये हैं ऐसा कहा जाता है कि यहां भगवान दर्शन दिने आ माना जाता है कि इस मंदिर का महत्व भगवान शिव के कहलाश परवत के समान है इस मंदिर की धार्मिक व्याख्या कई पौरानिक कथाओं में सुनने को मिलती है अने को धार्मिक सास्त्रों एवंकाव्य में इस मंदिर का वर्णन मिलता है ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर के दर्शन मात्र से लोग दोश रहित हो जाते हैं और उनको पापों से मुक्ती मिलती है साथ ही पुर्णे मिलता है महा कालेशवर जोतिरलिंग मधिपरदेश की धार्मिक राजजानी उज्जेन में अस्थी थे भगवान शिव का तीसरा महा कालेशवर जोतिरलिंग ये एक मात्र दक्षिन मुक्की जोतिरलिंग है यहां प्रती दिन सुभग की जाने वाली भसमा आरती दुनिया भर में प्रसली थे इस जोतिरलिंग की पूजा खास तोर से आयू व्रदी और जीवन में आयकस्ट को टालने या निवारन की लेकी जाती है उज्जेन वासी मानते हैं कि भगवान महा कलेशवर ही उनके राजा है और वे ही उज्जेन की रख्षा कर रहे हैं अंकार इश्वर जोतिरलिंग मध्य प्रदेश के प्रसीद शहर इंदोर के समिप खरगोन में इस्थी थे यह जोतिरलिंग नरब्रा नदी किनारे बसा है और इसके चार और उची उची पहाड़िया मौजूद है इसकी वज़र से यहां पर आम की आकरती बनाई गई है आम शब्द की उत्पत्ति ब्रह्मा के मुख से हुई है इसलिए किसी भी धार्मिक शास्त्रिया वेदो का पार्ट आम सिग के साथ ही किया जाता है यह जोतिरलिंग आम की अकार का है इसलिए इसका नाम आम का रिश्वर रखा गया है और दुनिया में इसी नाम से जाना जाता है केदारनाथ जोतिरलिंग उत्तिरा खंड में इस्थित केदारनात में पांचवा जोतिर लिंग है या भी भगवाई शिव के बारा प्रमुक जोतिर लुंगों में से एक प्रमुक जोतिर लिंग है बाबा केदारनात का मंदिर बद्रिनात के मार्ग में इस्थी थे केदारनात की व्याख्या इसकंद प दर्शन के लिए हर साल लाखों की संग्या में लोग आते हैं दर्शन औरत उच्वक के तरहन संग्रेट ऐ हिस्वक्त मंदिर्श को मोटेश्वर महादेव के काशी नामक स्थान पर इस्थी थे यह जोतिय लिंग भारत के भारा जोतिय लिंगों में से एक है इस स्थान की ऐसी मानिता है कि अगर धरती पर कोई संकट या प्रलय आया तो भी यह शियू मंदिर बना रहेगा शियू के आशिरवास से उत्रपदेश में इस्थित काशी कुछ भी नश्ट नहीं होगा और ऐसा भी कहा जाता है कि जब भी कोई प्रलय आया तो शियू काशी को अपने त्रिशूल में उटा लेंगे और प्लय खत्म होने पर फिर से काशी को उस स्थान पर पुनह स्थापित कर देंगे त्रम्ब केश्वर जोतिरलिंग यह जोतिरलिंग महारास्ट के नाशिक जीले में गोदावरी नदी के किनारे इस्थी थे जोतिरलिंग के निकर प्रह्मगीरी नामक परवत पर इस्थी थे उसी परवत से गोदावरी नदी का उद्गम हुआ है ऐसा कहा जाता है कि गोतम रिशी और गोदावरी नदी की अनुरोध पर ही भगवान शियू यहाँ पर जोतिर लिंग के रूप में विराज हुए और इसका नाम टरंब केश्वर महादेव जोतिर लिंग दिया गया